उन्नीस सौ चौवन में सेंटियागो एयरलाइंस के एक विमान ने जर्मनी से ब्राजील के लिए उड़ान भरी और 18 घंटे बाद उस विमान को ब्राजील में लैंड करना था, लेकिन टेक ऑफ के कुछ घंटों बाद वह विमान आसमान में गायब हो गया। हैरानी की बात तो यह थी कि ठीक 35 साल बाद सन उन्नीस सौ उनहत्तर में इसी विमान ने ब्राजील में एक एयरपोर्ट पर लैंड किया। कुछ अधिकारियों ने जब जहाज के अंदर जाकर देखा तो सभी यात्रियों के कंकाल बैठे हुए थे और उस विमान के दोनों पायलट के कंकाल भी विमान में ही पड़े थे। अब सोचने वाली बात तो यह है कि जब पायलट भी मारे जा चुके थे तो विमान को लैंड किसने करवाया? नंबर दो, दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि 1975 तक सिक्किम भारत का हिस्सा नहीं था। दरअसल 1940 में जब हमारा देश आजाद हुआ था तब सिक्किम पर चोग्याल वंश का शासन था। सरदार वल्लभ भाई पटेल चाहते थे कि सिक्किम को उसी समय भारत में शामिल कर लिया जाए, लेकिन जवाहरलाल नेहरू को लगता था कि यदि सिक्किम को भारत का हिस्सा बनाएंगे तो इससे चीन से भारत के संबंध बिगड़ सकते हैं। इसीलिए सन 1950 में सिक्किम को भारत का प्रोटेक्टरेट बनाया गया। इस एग्रीमेंट के तहत सिक्किम का राजा ही सिक्किम पर शासन करता रहेगा, लेकिन डिफेंस और विदेशी मामले भारत देखेगा। 1970 तक सब ऐसे ही चलता रहा, लेकिन 1970 में सिक्किम के राजा सिक्किम को भूटान की तरह अलग देश बनाना चाहते थे, लेकिन इंदिरा गांधी यह जानती थी कि यदि ऐसा हुआ तो चाइना उस पर अपना हक जमा लेगा, जो कि भारत के लिए अच्छी बात नहीं होगी। इसलिए 1977 में भारतीय सेना को सिक्किम भेजा गया और वहां के दो शहरों में भारतीय सेना ने कब्जा कर लिया। इसके बाद सिक्किम में वोटिंग की गई। वहां के सत्तासी परसेंट लोगों ने भारत के पक्ष में वोट दिया और इस तरह से सिक्किम भारत का हिस्सा बन गया। नंबर तीन, 1915 में दुनिया के कई हिस्सों में एक रहस्यमय महामारी आई थी जिसका नाम था इंसेफ्लाइटिस लेथार्जिका। यह बीमारी व्यक्ति के दिमाग पर अटैक करती थी। यह बीमारी बहुत से व्यक्तियों को स्टैचू लाइक कंडीशन में छोड़ देती थी। इस बीमारी से पीड़ित व्यक्ति ना तो कुछ बोल पाते थे और ना ही हिल डुल पाते थे। 1915 से लेकर 1926 तक इस बीमारी ने करीब पांच लाख जानें ली। इसके बाद जितने रहस्यमय तरीके से यह बीमारी आई थी उतने ही रहस्यमय तरीके से यह गायब भी हो गई। नंबर चार, सोलहवीं और सत्रहवीं शताब्दी के दौरान पाइनएप्पल को एक स्टेटस सिंबल माना जाता था और इसकी कीमत उस समय काफी ज्यादा हुआ करती थी जिसे हर कोई अफोर्ड नहीं कर पाता था। इतना ही नहीं, एलीट क्लास के लोग पाइनएप्पल को अच्छी खासी रकम अदा करके महज एक घंटे के लिए किराए पर भी लिया करते थे, जिसे किसी पार्टी के दौरान डाइनिंग टेबल पर सजाकर रखा जाता था, जिसकी सिक्योरिटी के लिए एक गार्ड भी तैनात होता।
आप इसकी मशहूरी का अंदाजा इस बात से लगा सकते हैं कि European king Prince Charles two ने भी एक पोर्ट्रेट ऐसा बनवाया था जिसमें उनको एक पाइनएप्पल को गिफ्ट के तौर पर एक्सेप्ट करते हुए दिखाया गया था। नंबर पांच, उन्नीवीं सदी में इंग्लैंड में गरीब लोगों के बच्चे एक अजीब काम किया करते थे। वह काम था अमीर लोगों के घरों की चिमनियों को साफ करना, क्योंकि चिमनियां छोटी होती थीं और बड़ा व्यक्ति उसके अंदर नहीं जा पाता था, लेकिन छोटे बच्चे बड़ी आसानी से अंदर घुस जाते थे। यह बच्चे जब ठीक से बोल भी नहीं पाते थे और ना ही ठीक से चलना सीख पाते थे, उससे पहले ही उनको यह काम सिखा दिया जाता था। वह अंधेरी चिमनियों में जाकर उनकी चिमनियों को साफ करते थे। कई बार इनके साथ हादसा भी हो जाता था, यहां तक कि हादसे में कई बच्चों की मृत्यु भी हो जाती थी। कई बच्चे जब बड़े होते थे तो उनको भयंकर बीमारियां हो जाती और जो बच्चे बचपन में चिमनियां साफ करते थे उनमें से बहुत से बच्चे सिर्फ 20 साल तक ही जी पाते थे। यह सब पता होने के बावजूद भी गरीब लोग अपने बच्चों से यह काम करवाते थे ताकि वह अपनी रोजी रोटी चला सके। नंबर छह, हो सकता है आप जोसेफ ग्रीनस्टीन का नाम ना पहचाने, लेकिन शायद आपने माइटी एटम के बारे में सुना होगा। समय से तीन महीने पहले पैदा होने के बावजूद वह दुनिया के सबसे ताकतवर व्यक्तियों में से एक थे और इनका वजन इतना कम था कि डॉक्टरों को नहीं लगता था कि वह थोड़े दिन भी जीवित रह पाएंगे। अठारह में पोलैंड में जन्मे माइटी एटम जब युवा थे तब कमजोर और छोटे थे, लेकिन उन्होंने एक प्रसिद्ध कलाकार बनने के लिए खुद को शारीरिक और मानसिक रूप से बदल लिया। इतना ही नहीं, इन्हें असल जिंदगी का सुपरमैन कहा जाता है, क्योंकि इन्हें बंदूक की गोली भी लगकर नीचे गिर जाती थी। इन्हें बुलेट प्रूफ इंसान भी कहा जाता है। दुनिया के सबसे ताकतवर इंसान के बारे में डॉक्टर्स ने क्या कहा था, आप सुनकर हैरान रह जाएंगे। माइटी एटम सोज में अपनी ताकत का प्रदर्शन किया करते थे। वह दांतों से लोहे के सिक्कों और कीलों के दो टुकड़े कर दिया करते थे और हाथ से मोटी लोहे की छड़ों को मोड़ दिया करते थे। इतना ही नहीं, माइटी एटम जहाज को अपने बालों से बांधकर रोक लिया करते थे। माइटी एटम को एक शादीशुदा लड़की से प्यार होता है, जिसकी वजह से जब उस लड़की के शौहर ने इसे गोली मारी तो गोली इसके माथे से लगकर नीचे गिर गई। चौदह साल की उम्र में डॉक्टर्स ने बताया था कि एटम को ट्यूबरकुलोसिस है, जिसकी वजह से यह सिर्फ कुछ महीने में मर जाएंगे, लेकिन माइटी चौसी साल तक जिंदा रहे थे।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।